नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। आज की इस वीडियो में एक कविता पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं आज़ादी के चौहत्तरवें वर्षगांठ पर। तो सभी को हार्दिक शुभकामनाएं फिर से। तो आज हम कविता पढ़ने वाले हैं। साथियों, आपने व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, फेसबुक पर देशभक्ति के स्टेटस डाले या नहीं डाले? डाल दिए होंगे। वैसे तो बहुत अच्छे हम नागरिक हैं देश के। आज़ादी पर देश को आज़ाद करना ही चाहिए। डीपी भी चेंज कर लिए होंगे, वो भी अच्छी बात है। इस तरह से क्या होता है कि देश प्रगतिशील से विकसित बन चुका है, विकसित देशों में आ चुका है। ये भावना भी हमने लहरानी लगती है। और न्यूज़ चैनल में तो मैं देख ही रहा था, कुछ चैनल तो रफाल लेकर बैठे हुए थे, वही जहाज़ जो फ्रांस से मंगवाया गया है। बहुत अच्छी बात है, हम सुपर पावर बन चुके हैं। लेकिन उस देश की आबादी जहाँ से मंगवाया गया, उस देश की आबादी तो छः करोड़ है सिर्फ, तो वो तो पहले से ही सुपर पावर है। चलो कोई बात नहीं, हम उनसे मंगवा कर सुपर पावर बन गए हैं ये जहाज़, तो अच्छी बात है ये भी, ठीक है जी। इज़राइल हम हमसे बाद में आज़ाद हुआ, बाद में बना देश है, फिर भी वो आज वो सुपर शक्ति है। इसके बाद चीन भी सुपर शक्ति है, तो कोई बात नहीं, हम फिर भी आगे हैं, आबादी में आगे हैं, अनपढ़ता में आगे हैं और भ्रष्टाचार में आगे हैं, बेरोज़गारी में आगे हैं। तो ये सब उपलब्धियां हमने ऐसे ही थोड़ी प्राप्त कर ली हैं। तो जारी रखिए, स्टेटस डालते रहिए। इससे क्या होता है, देशभक्त देशभक्ति होने का बहुत बड़ा प्रमाण हम दूसरों को दे देते हैं। तो चलिए आज हम एक कविता पढ़ने वाले हैं। वीडियो आपको अच्छी नहीं लग रही है तो सीधा डिसलाइक बटन दबाइए और निकलिए। तो साथियों, अभी तक आप यही बने हुए हैं, कोई बात नहीं। अमिताभ त्रिपाठी अमित की कविता है, मत मंसूबे बांध बटोही, सफ़र बड़ा बेढंगा है। मतलब कवि उनको कह रहा है जो राह पर चलने वाले राही होते हैं, सफ़र करने वाले लोग, कि भाई आशा मत मत बांधो, चलते रहो, क्योंकि जिससे तुम आशा की उम्मीद कर रहे हो उसके पास तो पहला ही कुछ नहीं है, पहले ही कुछ नहीं है। तो कविता पढ़ते हैं, ज़्यादा आपको बोर नहीं करते हैं, फिर निकलते हैं हम भी। साथियों, मैं काव्य पंक्तियाँ पढ़ने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। अमित जी कह रहे हैं कि मत मंसूबे बांध बटोही, सफ़र बड़ा बेढंगा है, जिससे मदद मांगता है तू वह खुद ही भिखमंगा है। ऊपर फर्राटा भरती है मोटर कारें नई नई, पुल के नीचे रहता पूरा कुनबा भूखा नंगा है। नुक्कड़ के जिस चबूतरे पर भीख मांगती है वह छोटी लड़की, नुक्कड़ के जिस चबूतरे पर भीख मांगती है वह छोटी लड़की, राष्ट्रीय दिवस पर वही फहरता हमारा प्यारा तिरंगा है।
कला और तहजीबों वाले अफसाने बेमानी हैं, शहरों की पहचान वहाँ पर होने वाला दंगा है। मुजरिम भी सरकारी निकले, पुलिस खैर सरकारी थी। मुजरिम मुजरिम भी सरकारी निकले, पुलिस खैर सरकारी थी। अंधा तो फिर भी अच्छा था, अब कानून लफंगा है। शहर समझता उसके सारे पाप स्वयं धुल जाएंगे, शहर समझता उसके सा सारे पाप स्वयं धुल जाएंगे। एक किनारे बहती जमुना, एक किनारे गंगा है। अमित जहाँ कुछ लोग चाहते पैदा होना सौ सौ बार, जहाँ फरिश्ते भी डरते हों वहाँ मूर्ख पर चंगा है। तो ये काव्य पंक्तियाँ मुझे लगता नहीं किसी को अच्छी लगी होंगी, लेकिन ये सच्चाई बताती हैं। तो आज हम बहुत सारे मामलों में आगे हैं बहुत सारे देशों से, जो मैंने अभी पीछे नाम बताया है उन सभी तमगों में हम आगे हैं। तो इसी तरह आगे बढ़ाते रहिए, देश को सफल बनाते रहिए। और हम एक उभरती हुई सुपर पावर हैं। अभी सुपर पावर से ये मत समझ लीजिएगा कि हम बहुत बड़ी पावर बन चुके हैं, हम ग्राहक के रूप में उभर रहे हैं भाई। आ, हमारा देश बहुत अच्छे नौकर पैदा कर रहा है जो सिर्फ नौकरी की तलाश में ही घूम रहा है। मैं खुद नौकरी की तलाश में घूम रहा हूँ भाई, क्योंकि रोज़गार उत्पन्न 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 करने के जो गुण हमारे शिक्षा में थे वो तो देख ही लिए सभी ने। तो जहाँ पर अमेरिका, ब्रिटेन जैसे देश रोज़गार उत्पत्ति के मालिक की सृजना करता है, मतलब मालिक पैदा करता है, हमारे देश में नौकर बनाए जाते हैं। हमारी शिक्षा पद्धति ही ऐसी है। और दूसरी ओर देखा जाए तो हमारा देश इतना सफल हो चुका है कि आज हम सिर्फ ग्राहक बन गए हैं, बस और कुछ नहीं। मेड इन इंडिया ठीक है, चलता रहेगा। जय हिंद, वंदे मातरम।